क्या आपने अपने App Store की कंट्री प्रोफाइल को चेंज किया था और आप स्विच बैक करना चाहते हैं Indian App Store पे, तो ये video एंड तक जरूर देखिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं AbhiTechy. और आज के video में चलिए हम सीखते हैं कि हम स्विच बैक कैसे करेंगे Indian App Store में अपने iPhone में। तो बिना देरी किए चलिए video में हम आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम ओपन करेंगे अपना App Store को, और App Store को ओपन करने के बाद मैं थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल करूंगा और आपको दिखा दूं कि जो मेरा App Store है उसमें यहाँ पे डॉलर की साइन मुझे शो हो रही है किसी भी एप्लीकेशन पे परचेज करने के लिए। इसका मतलब ये है कि जो मेरा App Store है उसकी कंट्री प्रोफाइल अभी, या फिर App Store की जो प्रोफाइल है उसमें अभी मेरा यूएस सेलेक्टेड है। तो मैं इसको स्विच बैक कैसे करूंगा Indian App Store पे, वो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। Indian App Store पे स्विच बैक करने के लिए आपको यहाँ पे टैप करना है, ऊपर ह्यूमन लाइक आइकन जो दिखेगा उस पर, या फिर आपका जो प्रोफाइल दिखेगा उस पर टैप करना है। और टैप करने के बाद आपको अकाउंट से रिलेटेड चीजें देखने को मिलेंगी यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे टैप करना है अपने नेम पे या फिर Apple ID जो आपका है उस पे। टैप करके थोड़ा देर इंतजार करिए जब तक कि नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड होता है। अब आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि Apple ID आपको शो होगा, मैनेज पेमेंट्स है, कंट्री रीजन वगैरह है। तो यहाँ पे हम करेंगे कंट्री रीजन पे टैप और उसके बाद यहाँ से अपने कंट्री प्रोफाइल को चेंज करेंगे। नेक्स्ट स्क्रीन पे चेंज कंट्री और रीजन का जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से फिर हम स्क्रॉल करेंगे नीचे और यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे इंडिया को, क्योंकि हमें Indian App Store पे स्विच बैक करना है। और उसके बाद करेंगे अग्री। अग्री करने के बाद फिर से एक बार हमें कंफर्म करना है अग्री पे टैप करके। और इसके बाद जब हम कंट्री और रीजन को सेलेक्ट कर लेंगे तब हमें पेमेंट मेथड्स को ऐड करने के लिए पूछा जाएगा और बिलिंग एड्रेस वगैरह। तो आप यहाँ पे अपना पेमेंट मेथड अगर चाहते हैं, जैसे यूपीआई आईडी है वो ऐड कर सकते हैं, नेट बैंकिंग यूज कर सकते हैं, या फिर आप नन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे करूंगा नन को सेलेक्ट और उसके बाद फिर आपको यहाँ पे बिलिंग एड्रेस वगैरह आपका इनपुट करना है। आपको यहाँ पे Indian App Store में मूव करने के लिए या फिर स्विच करने के लिए आपको इंडिया का जो एड्रेस होगा बिलिंग एड्रेस में आपको वो इनपुट करना होगा। तो यहाँ पे मैं इनपुट कर दे रहा हूँ अपना एड्रेस। अपने बिलिंग एड्रेस में अपना एड्रेस इनपुट करने के बाद आपको यहाँ पे टैप करना है नेक्स्ट पर, और नेक्स्ट पे टैप करके थोड़ा देर इंतजार करना है जब तक कि सारे प्रोसेस हमारे कंप्लीट नहीं हो जाते हैं। उसके बाद आपका जो App Store है वो यहाँ पे रिफ्रेश होगा और रिफ्रेश होने के बाद आपका जो कंट्री प्रोफाइल है वो स्विच बैक हो जाएगा Indian App Store पे। जैसे अगर आप कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे देखेंगे परचेज करने के लिए तो आपको इंडियन रुपीज़ में वहाँ पे वो पैसे शो करेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो एप्लीकेशन है उसमें शो हो रहा है रुपीज़ थ्री फोर नाइन। इसका मतलब ये है कि जो हमारा App Store है उसमें कंट्री प्रोफाइल हमारी चेंज हो चुकी है, या फिर यूँ कहें तो हम Indian App Store में स्विच बैक कर चुके हैं। तो इस तरह से आप अपने iPhone में Indian App Store में स्विच बैक कर सकते हैं आसानी से, वो भी बिना किसी Credit Card की मदद से। मैं उम्मीद करता हूं ये video आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ AbhiTechy को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको ऐसी मजेदार टिप्स और ट्रिक्स वाले वीडियोस हमेशा मिलते रहें।